हेलो guys, so welcome to all of you in this video. And लगातार आपके अपडेट पे हम काम कर रहे हैं एंड अभी कह सकते हैं कि Patliputra University में अभी रेगुलर के spot admission का प्रोसेस आज जैसे ही स्टार्ट हुआ तो फिर Patliputra University ने सोचा कि वोकेशनल के कोर्स हमारे क्यों पीछे रहे एंड जो कल आने वाला अपडेट था यानी second cut off list, second merit list वगैरह, वो सारा का सारा आज ही आ चुका है। एंड आप फटाफट अपने डिटेल्स को चेक कीजिए कि आपका नाम आया है सेकंड cut off list में या फिर आपका नाम नहीं आया। प्रोसेस चेक करने का बहुत ही आसान है, तो चलिए सारा प्रोसेस आपको समझाते हैं। प्रोसेस को कंप्लीट करने के लिए ऑफिशियल वेबसाइट पे आकर के उसके ऑफिशियल वेबसाइट पे भी आने का प्रोसेस बताते हैं। आप यहाँ पे टाइप कीजिए Patliputra University and Patliputra University जैसे ही आप अपने क्रोम ब्राउजर पे टाइप करते हैं then आपको इस तरीके से आपको पॉपअप खुलेगा। अगर बात करें इसके अपडेटेड नोटिस में, then updated notice में मैं चेक करता हूँ तो यहाँ पे कुछ भी ऐसा अपडेट नहीं है, बट रियली आ चुका है, बिलीव कीजिए। चलिए बैक होते हैं, बैक होकर फिर से इस पेज पे आते हैं एंड पेज पे आने के बाद जो एडमिशन का जो सेक्शन है यानी एडमिशन पोर्टल वाले सेक्शन पे लेकर के चलते हैं। जैसे ही हम लोग एडमिशन पोर्टल वाले सेक्शन पे चलते हैं then यहाँ पे आपको ऑटोमेटिक एक ब्लिंक करता मैसेज आ जाता है, UG vocational merit two has been updated released, यानी सेकंड cut off list आ चुका है। उसको व्यू पर सेक्शन पे क्लिक करते हैं then आपको देख सकते हैं यहाँ पे कट ऑफ रिलीज, रिलीज हो चुका है। एंड इसमें जो सबसे ऊपर का जो बीबीएम है इसमें अगर बात करें परसेंटेज का तो 76.2% है। एंड वही अगर गर्ल्स के बारे में बात करें ईडब्ल्यूएस का मतलब सबसे आखिरी तो 55 पॉइंट कुछ परसेंट है। इस तरीके से पूरे कट ऑफ का लिस्ट आ चुका है, पूरा कट ऑफ का सीरीज है, आप पूरे cut off list को देख सकते हैं। हर कॉलेज का है, जो भी कोर्सेज अवेलेबल है वो सारे कोर्सेज के लिए यहाँ पे शो कर रहा है। एंड जो सीट का डिटेल है वो भी ऑलरेडी अपडेटेड है। तो सीट का जो चेक करने का प्रोसेस है मैंने अपने एक पिछले वीडियोज़ में बताया है, तो आप सीट का स्टेटस देख करके भी आप कंफर्म हो सकते हैं कि सीट बचा है या नहीं बचा है। अगर आप देख लीजिएगा कि सीट बहुत ज़्यादा बचा है then आप कंफर्म हो जाइएगा कि आगे भी spot admission vocational courses में भी आएंगे 100%। मैंने सीट का डिटेल तो मैं चेक कर चुका हूँ, आप भी चेक कर लीजिए हमारे पिछले वीडियोज़ के सपोर्ट से। तो इसमें जो कट ऑफ का लिस्ट यानी जो कट ऑफ का जो लिस्ट आया है यह हर कोर्स के लिए है एंड यह कट ऑफ का लिस्ट हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी आपको मिल जाएगा, साथ में हमारे टेलीग्राम चैनल से भी मिल जाएगा। तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल पर जुड़िए, वहाँ पर सारे अपडेट देख सकते हैं इसके cut off list के रिगार्डिंग। अब चलिए आपका आया कि नहीं आपको चेक करने के लिए आना चाहिए, तो फिर से हम लोग एडमिशन पोर्टल वाले सेक्शन पर विजिट करके अब किसी का हम लोग चेक करके आपको बताते हैं। Latest सपोज यहाँ पे चेकआउट करने के लिए आपको एप्लीकेंट लॉगिन पे क्लिक करना है एंड एप्लीकेंट लॉगिन पे क्लिक करने के बाद यहाँ का जो आपका आईडी एंड पासवर्ड है उसको फिलअप करके इसके बाद कैप्चा फिलअप करके फिर आगे की ओर प्रोसीड करना है। चलिए एक स्टूडेंट्स का हम फिलअप करते हैं एंड इसके बाद चेकआउट करते हैं कि उनका नाम इस लिस्ट में आया है कि नहीं, यानी जो सेकंड लिस्ट जो प्रपोज्ड किया गया है University के द्वारा उसमें उनका नाम आया है या फिर नहीं आया है। देखिए हमारे पास एक स्टूडेंट है जिनका हमारे पास डिटेल्स फिलअप है, लेकिन संयोग से देखिए इनका नाम नहीं आया है। तो हो सकता है कि आपका नाम आया है या नहीं आया है, वो डिपेंड करता है कि जिसमें आपका कट ऑफ मैच करेगा आया है और नहीं मैच करेगा तो नहीं आया है। चलिए किसी दूसरे स्टूडेंट का भी चेक करते हैं कि नाम आया है अथवा नहीं आया है। अभी मैंने एक स्टूडेंट का चेक किया, आपने देखा कि उनका नाम नहीं आया है। फिर से एप्लीकेंट लॉगिन पे आते हैं एंड डिटेल्स को पुट आउट यानी फिलअप करते हैं। एंड डिटेल्स को फिलअप करने के बाद हम लॉगिन करते हैं। देखिए मैंने लॉगिन किया, लॉगिन करने के बाद एक इनका नाम है, जो भी उनका नाम है, देखिए ऊपर में नाम आ गया। और आप भी कंफर्म कर लीजिएगा कि जब भी आप अपना चेक कीजिएगा तो आपका ऊपर में नाम मैच करना चाहिए। इसके बाद जो व्यू मेरिट स्टेटस यहाँ पे जो आपको राइट साइड में दिख रहा है, इस राइट साइड वाले बटन पे क्लिक करके हम लोग व्यू मेरिट स्टेटस को चेक करते हैं कि इनका कौन से कोर्स में और कौन से अच्छे कॉलेज में नाम इनका आया है। चेक करने के लिए जो व्यू मेरिट स्टेटस वाला बटन है उसी पर क्लिक करेंगे, then फिर आपका एक पीडीएफ जनरेट होगा, मीन्स ऑफर लेटर करके दिखाएगा, जैसा कि पहले cut off list में दिखाया था। व्यू मेरिट स्टेटस पे चलिए, then आपको क्लिक करते हैं एंड आगे की ओर दिखाते हैं। जैसे ही व्यू मेरिट स्टेटस पे क्लिक करते हैं then आपका आ जाता है, इनका देखिए नाम आया है business management A N college में, टॉप कॉलेज में। इनके लिए बहुत ही इनके लिए बहुत ही अच्छी बात है कि इनका नाम ए एन कॉलेज में आया है, वो भी अच्छे कोर्स के लिए। Then जो कट ऑफ का लिस्ट आया है उसमें इनका कट ऑफ मैच किया था, चूँकि इनका परसेंटेज सेवेंटी एट परसेंट था एंड यहाँ पे कट ऑफ सेवेंटी सिक्स परसेंट पे ही बना, इसका मतलब हंड्रेड परसेंट है इनका नाम आया है। तो अगर आपका नाम नहीं आता है तो परेशान नहीं होइए, आप देख लीजिए कि आपका कट ऑफ वगैरह मैच करता है कि नहीं। ऑफर लेटर पर चलिए क्लिक करके इनका ऑफर लेटर आपको दिखाते हैं। देखिए इनका ऑफर लेटर डाउनलोड हो चुका है, इसमें इनका सारा डिटेल है, कॉन्फिडेंशियल कोड है, इनका परसेंटेज है, इनका मेरिट इंडेक्स है, साथ में इसमें बताया गया है ओपन डेट आपको एक नवंबर से यानी कल से, एंड एडमिशन का जो लास्ट डेट है वो आपका तीन नवंबर, यानी तीन नवंबर कौन सा दिन है, वेडनेसडे है। ये इनका लास्ट डेट, स्टार्ट डेट दोनों डेट का मेंशन किया गया है, तो इसी डेट में इनको एडमिशन लेना है। साथ में डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के भी सारे प्रोसेस को करवाना है। एंड इसमें कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट बताया गया है, जिस पॉइंट में डिस्कशन सबसे पहला पॉइंट में कि जब तक आप कॉलेज विजिट करते नहीं हैं, जब तक आप अपने डॉक्यूमेंट के वेरिफिकेशन के प्रोसेस को कंप्लीट नहीं कराते हैं, आपका प्रोविजनली जो एडमिशन है वो कन्फर्म नहीं हो पाता है। तो एक बात तो आपको विजिट करना ही है कॉलेज अपने डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए, अपने सारे जो एडमिशन का प्रोसेस है उसको ख़त्म करने के लिए। Then एक बार गाइज प्लीज़ आप अपने कॉलेज को विजिट कीजिएगा एंड जो प्रोसेस है पेमेंट वगैरह का वो सारा प्रोसेस तो ऑनलाइन होता है पेमेंट वगैरह, एंड ऑनलाइन का जो प्रोसेस है पेमेंट करने का वो मैं थोड़ा सा आपको दिखा भी दूंगा ताकि आप कंफर्म हो जाए किस तरीके से पेमेंट वगैरह सारा प्रोसेस होता है। एंड जो भी फिर भी अगर आपको कुछ भी प्रॉब्लम होता है then आप प्रॉब्लम बताइएगा, वीडियो के कमेंट्स में बताइएगा, टेलीग्राम चैनल से जुड़ करके बताइए। वहाँ पे तकरीबन भी सिक्स हंड्रेड प्लस स्टूडेंट है। Then वहाँ अगर आप अपने प्रॉब्लम को शेयर करते हैं तो फिर भी स्टूडेंट जिनका एडमिशन हो चुका है वो आपको सपोर्ट कर सकते हैं। तो उसके लिए वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको टेलीग्राम चैनल का आपको मिल जाएगा आपको लिंक, आप लिंक से जुड़िए और वहाँ पर अटैच होकर के आप भी अपने प्रॉब्लम के सॉल्यूशंस को पा, पा सकते हैं। चलिए आपको पेमेंट करने का प्रोसेस बताते हैं। लेटेस्ट सपोज इनका नाम आया है ए एन कॉलेज में, तो इसको पेमेंट करने के लिए यानी इनको पेमेंट करने के लिए क्या करना पड़ेगा, तो आप अपने क्रोम के ब्राउज़र पे विजिट कीजिएगा। तो चलिए हम भी विजिट करते हैं क्रोम के ब्राउज़र पे, जहां से ये सारा जो नोटिस है यानी जो पेमेंट करने का जो पूरा प्रोसेस है उस प्रोसेस को ताकि हम आपको दिखा सकें। Then आ चुके हैं हम लोग अपने क्रोम के ब्राउज़र पे, यहाँ पे टाइप करते हैं ए एन कॉलेज, चूँकि इनका नाम ए एन कॉलेज में आया है, जिस भी कॉलेज में आपका नाम आए सेम प्रोसेस है एंड जो भी आपका आए उसी में सेम ट्राई ट्राई आपको करना है, दूसरे कॉलेज में पेमेंट नहीं कर देना है। यानी मान लीजिए अनुग्रह नाइन में हम लोग सेलेक्ट करते हैं, ऐसे भी दूसरे कॉलेज में पेमेंट नहीं लेगा, वहाँ पे आपको ऑप्शन मिल जाता है फी पेमेंट का, उस पर क्लिक करते हैं। देना है इंस्टीट्यूशन टाइप पूछता है, आप इसमें कॉलेज फिलअप कीजिए एंड इसमें जो आपका रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है जो आपने Patliputra University में सबसे पहले टाइम रजिस्टर होने के टाइम भरा था उसको आप फिलअप कीजिए। इसके बाद सेंड ओ टी पी पे करते हैं, एक मोबाइल पे आपका ओ टी पी आता है एंड जो ये जो सेक्शन है जो ऑनलाइन फी पेमेंट का वो आपको वेबसाइट पे आपको यूं ही दिख जाएगा, यानी ब्लिंक करता हुआ यानी हाईलाइट में दिखेगा, जैसे यहाँ पे हाईलाइट में आपको दिख रहा था। एंड सारे जो नोटिस हैं डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के, वे सारे नोटिस भी आपको ब्लिंक करता हुआ मिल जाएगा। तो आप उसे प्रॉपर वे में देखते रहिएगा कि क्या कुछ उसमें नोटिस वगैरह आ रहा है, आपके डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के रिगार्डिंग भी नोटिस आएगा। एंड अब जो एडमिशन का प्रोसेस है, जैसे रेगुलर में अब कंडक्ट कर रही है कॉलेज, चूँकि उसमें spot admission का टाइम है, तो अभी Patliputra University में वोकेशनल कोर्स के लिए अभी पावर spot admission का नहीं मिला है। तो ये अभी पावर यानी ये जो एडमिशन का प्रोसेस है वोकेशनल कोर्सेज के लिए सेकंड cut off list वो डायरेक्टली कंडक्ट कर रही है University, लेकिन जो रेगुलर कोर्सेज के लिए वो कंडक्ट कर रही है आपका कॉलेज अथॉरिटी। सो जब भी इसका आएगा spot admission का प्रोसेस तो हम आपको इन्फॉर्म करेंगे एंड पूरा आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन। तो गाइज आशा करते हैं कि सारा इन्फॉर्मेशन आपको प्रॉपर वे में समझ में आया होगा एंड आपको वीडियो पसंद भी आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक जरूर दीजिएगा और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। एंड जो भी आपका कमेंट्स हो, क्वेरी हो, सजेशन हो, आप हमें वीडियो के कमेंट्स के माध्यम से या फिर टेलीग्राम के माध्यम से बता सकते हैं। वीडियो देखने के लिए आपका बेहद ही धन्यवाद। Thanks for watching this important video.